Hello everyone, myself Rishu Gupta and here you are with myclassroom. आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस प्लेटफॉर्म पे और एक छोटा सा इंफॉर्मेशन भी आपको देना चाहूँगा कि इस प्लेटफॉर्म पे एक्चुअली में हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें लिटरली आप साइंस को ना ही पढ़ेंगे बल्कि विजुलाइज भी बहुत अच्छे से कर पाएंगे। तो बच्चे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और हम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं which is gravitation acceleration of planets. आप सबको आइडिया है, आप लोगों के कोर्स में एक टॉपिक है जिसमें आप फाइंड करते हो कि एक प्लैनेट के वजह से आप में ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन कितना होता है, ठीक है। तो हम उसी के बारे में बात करेंगे और I hope कि आप सब इस चीज को बहुत अच्छे से समझने वाले हैं, ना कि समझने वाले हैं बल्कि आप विजुलाइज भी बहुत अच्छे से करेंगे, ठीक है। So let's start this topic. Actually में अगर आप बच्चे यहाँ पे ध्यान से देखें तो आपको एक बहुत फंडामेंटल फिनोमेना दिखेगा जो कि आपको अपने अर्थ पे भी दिख सकता है। जैसे यहाँ पे आप अगर ये चीज देखें कि आप अगर अपने अर्थ पे किसी भी बॉल को ड्रॉप करते हैं तो वो ऑफ कोर्स कुछ एक्सेलरेट होके अपने अर्थ के सरफेस में गिरता है, जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा ही है। एक्चुअली में इस एक्सेलरेशन को हम जी से रिप्रेजेंट करते हैं, जैसा कि आप इससे पहले भी समझ चुके होंगे। बट एक्चुअली में वो जी यानी वो एक्सेलरेशन क्यों होता है, कैसे होता है और हम इसके बारे में और क्या-क्या चीजें जान सकते हैं, उसके बारे में आइए आगे बात करते हैं। नाउ आप यहाँ पे ध्यान से देखना कि मेरे पास ये अर्थ है, ठीक है, और अब यहां से अगर मैं इस अर्थ पे कोई बॉल ड्रॉप करूं तो ऑफ कोर्स ये बॉल कुछ एक्सेलरेट होके डाउन डाउन डायरेक्शन में जाने वाला है। आप सबको ये भी आइडिया है कि अगर मैं यहाँ पे इस एक्सेलरेशन के बारे में बात करूं तो ये ऑब्जेक्ट एक्चुअली में डाउनवर्ड ए एक्सेलरेशन से जा रहा है, जिसे आप इन जनरल फॉर्म में जी से रिप्रेजेंट करते हो, जिसे मैं ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन बोलता हूं, एक्सेलरेशन बोलता हूं, इजंट it? But ये ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन आपको भी पता है फॉर अर्थ, अर्थ के लिए आप इस ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन की वैल्यू अप्रॉक्सीमेट 10 और 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेते हैं। बट ये वैल्यू आई कहां से, मैं इस चीज को कैसे डिफाइन कर सकता हूं, इसके बारे में बात करते हैं। नाउ चलते हैं कि अगर मेरे पास एक अर्थ है पूरा का पूरा और यहां पे एक बॉल रखा हुआ है, तो आप सभी न्यूटन्स के यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन से वाकिफ होंगे। न्यूटन्स का ग्रेविटेशन लॉ क्या कहता है, एक बार उसको हम समझ लेते हैं। तो न्यूटन सर ये बोलते हैं कि मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास m1 है और एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास m2 है, और इनके बीच में अगर एक डिस्टेंस r है तो ये दोनों ऑब्जेक्ट अपने मासेस के वजह से एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, एक दूसरे पे एक फोर्स लगाते हैं, अट्रैक्शन फोर्स लगाते हैं, जिसको उन्होंने नाम दिया था ग्रेविटेशनल फोर्स।
और ये फोर्स इस दोनों ऑब्जेक्ट में लग रहा होगा इस वक्त, यानी m1 पे भी एक ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा और m2 पे भी एक ग्रेविटेशन फोर्स लग रहा होगा, जिसे मैं अभी Fg से रिप्रेजेंट करता हूं। और यहाँ पे इन दोनों ऑब्जेक्ट पे लगने वाले जो ग्रेविटेशनल फोर्स हैं वो एक्चुअली में सेम होंगे। रीजन बीइंग क्योंकि आपने न्यूटन के थर्ड लॉ ऑफ मोशन के बारे में तो सुना ही होगा, जैसे मैं एक्शन रिएक्शन भी बोलता हूँ कि अगर m1 m2 को मान लेता हूँ 10 न्यूटन से अट्रैक्ट कर रहा है तो m2 भी m1 को उतने से ही फोर्स से अपोजिट डायरेक्शन में अट्रैक्ट कर रहा होगा, जो कि यहाँ पे है। और उन्होंने ये चीज बोला था कि ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है Fg, इसकी वैल्यू होती है G M1 M2 divided by R square, जहां ये G जो होता है इसकी वैल्यू होती है 6.67 into ten to the power minus eleven newton metre square per K G square, isn't it. और ये जो G है, आप सबको आइडिया है कि ये G को हम यूनिवर्सल कांस्टेंट बोलते हैं, ठीक है। तो ये मैं क्यों आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूं, ये बताने का रीजन है क्योंकि मैं इस चीज से आपको ये समझाऊंगा कि हर एक प्लैनेट अपने सरफेस पे एक एक्सेलरेशन क्रिएट करता है जिसे हम ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन बोलते हैं। समझना क्यों, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें बच्चे तो यहाँ पे आपके पास मान लेता हूं ये अर्थ पोर्शन है। अगर आप किसी बॉल को ड्रॉप करते हैं तो वो अर्थ इस बॉल को कोई फोर्स लगाता है जिसे आप ग्रेविटेशन फोर्स बोलते हो। इस बात से आप सबके सब एग्री होगी, यानी इस बॉल पे एक ग्रेविटेशन फोर्स लग रहा होगा जिसे मैं Fg से डिनोट कर रहा हूं, which is nothing but m into g, जहां m है बॉल का मास, राइट, और g है इस बॉल का एक्सेलरेशन जिसे आप अभी ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन बोलते हो, क्योंकि ये एक्सेलरेशन आ क्यों रहा है इस बॉल पे, इस ग्रेविटेशनल फोर्स के वजह से, और इस ग्रेविटेशनल फोर्स के वजह से एक्सेलरेशन आ रहा है, इस वजह से आप इस एक्सेलरेशन को ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन बोलते हैं, एक्सेलरेशन बोलते हैं। अब इस ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन की वैल्यू होगी कितनी, आइए उसको देखते हैं। आप सबको पता है ये मेरे पास अर्थ है और इस अर्थ के सरफेस पे आप अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पे एक बॉल है जिसका मास अभी स्मॉल एम में रिप्रेजेंट करता हूं। तो इस बॉल का मास अगर मैं स्मॉल एम बोल दूं, mass of ball small m है और मास ऑफ अर्थ मेरा कैपिटल एम है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट आप सबको ये भी आइडिया है कि चूंकि इस अर्थ का भी एक मास है और इस बॉल का भी मास है, तो ये अर्थ बॉल को एक ग्रेविटेशनल फोर्स से अट्रैक्ट कर रहा होगा। तो मैं अगर इस बॉल पे देखूं तो इस बॉल पे एक ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा ड्यू टू अर्थ। अब ये ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू कितनी होगी, तो आप खुद सोचना कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि यहां पे इस अर्थ का ये जो सेंटर पॉइंट है, सेंटर पॉइंट ऑफ अर्थ, और ये जो बॉल है, इनके बीच में अगर मैं डिस्टेंस देखूं तो इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो आप कह सकते हो कि अप्रॉक्सीमेट इस अर्थ के रेडियस के बराबर होगा। और ये अर्थ का रेडियस अप्रॉक्सीमेट आपका होता है six four double zero kilometre, isn't it? तो मैं यहाँ पे इन दोनों ऑब्जेक्ट के बीच की जो डिस्टेंस है वो h ले लूं, जो अप्रॉक्सीमेट अर्थ के रेडियस जो कि कैपिटल R से रिप्रेजेंट है उसके बराबर होने वाला है। और इस Fg की वैल्यू अगर मैं यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो न्यूटन सर ने दिया था उससे देखूं तो उसकी वैल्यू आ जाएगी जी एम, जो कि इस ऑब्जेक्ट का मास है, और दूसरा ऑब्जेक्ट जो कि अर्थ है उसका मास कैपिटल एम है, और डिवाइड बाय इन दोनों के बीच की डिस्टेंस का square which is nothing but capital R square, right. अब यहां पे देखना भाई, यही तो ये बॉल था जिस बॉल पे आपने ये ग्रेविटेशन फोर्स ये बोला है। आप कह तो यही रहते ना कि इस बॉल पे जो ग्रेविटेशन फोर्स है उसे मैं m इंटू जी लिख सकता हूं। तो क्या इसी वैल्यू को मैं ऑब्जेक्ट का मास m और जो ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन है g बराबर नहीं लिख सकता? क्योंकि एक्चुअली में ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये फोर्स नथिंग बट यही तो है, है ना। तो यहां से जैसे ही आप अगर देखें इन दोनों को इक्वल करके तो इस m से इस m की वैल्यू कट हो जाती है, और कट होने के बाद आपको यहां से स्मॉल g की जो वैल्यू है वो मिल जाएगी G capital M divide by R square, which is nothing but my gravitation acceleration on surface. तो अगर मैं यहां पे बच्चे आपसे कहूं कि किसी ड्यू टू एनी प्लेनेट, किसी भी प्लेनेट के लिए यहां पे g की वैल्यू क्या हो जाएगी, capital G M divide by R, जहां पे ये m है मास ऑफ प्लेनेट जो कि अभी यहां पे अर्थ था, ठीक है, ये हो गया मास ऑफ प्लेनेट। और अगर मैं ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन उस प्लेनेट के सरफेस की बात करूं तो यहां पे ये जो r है ये रेडियस ऑफ प्लेनेट हो जाएगा कि उस प्लेनेट का रेडियस क्या है। और अगर मैं फॉर अर्थ की बात करूं, फॉर अर्थ की, तो अर्थ का आपको मास कितना होता है six into ten to the power twenty four and radius of the earth nothing but six four double zero kilometre. तो मैं यहाँ पे अगर इस रेडियस की बात करूं तो इस रेडियस को मैं किलोमीटर से मीटर में चेंज करूंगा तो it is nothing but six four double zero into ten to the power three metre हो जाएगा। अब अगर मुझे अर्थ के लिए ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन उसके सरफेस पे निकालना है तो क्या मैं सारे वैल्यू यहाँ पे पुट करके काम कर सकता हूँ? तो जो g की वैल्यू सरफेस पे आएगी वो हो जाएगी g कैपिटल G, जिसकी वैल्यू आप सबको पता है six point six seven into ten to the power minus eleven, mass of earth nothing but six into ten to the power twenty four और divided by radius of planet जो कि अभी अर्थ है और अर्थ का रेडियस है six four double zero into ten to the power three और इसका होल स्क्वायर, जिसके अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आप निकालेंगे which is nothing but 9.8 metre per second square, जो आप बहुत पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं। ठीक है, तो I hope कि आपको ये चीज तो क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से मैं किसी भी प्लैनेट के सरफेस पे ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन उस प्लैनेट के वजह से निकाल सकता हूं, ये काम कर सकते हैं। तो अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो अर्थ है, अर्थ अपने सरफेस पे ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन क्रिएट कर रहा है जिसकी वैल्यू है 9.8, राइट। बट अगर मैं इस मून के बारे में बात करूं तो इस मून के बारे में आपका क्या कहना होगा? मून भी अपने सरफेस पे कुछ ना कुछ ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन क्रिएट जरूर करता होगा। आइए देखते हैं उसके बारे में कि ये कैसे होता है। आपको यहाँ पे छोटा सा इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि मून का जो मास होता है वो seven into ten to the power twenty two के अप्रॉक्सीमेट होता है, और रेडियस जो यहाँ अर्थ नहीं होगा, ये रेडियस मून का होगा, रेडियस ऑफ मून जो है वो 1740 किलोमीटर होता है। नाउ अब अगर मैं आपसे एक बहुत सिंपल सी बात करूं कि भाई साहब अगर मैं इस मून पे कोई ऑब्जेक्ट रख देता हूं जिसका मास कैपिटल एम है, जिसका मास कैपिटल एम नहीं स्मॉल एम है, तो आपको क्या लगता है कि इस प्लेनेट, यानी प्लेनेट तो नहीं कहूंगा, ठीक है ना, तो इस मून का मास मैं अभी कैपिटल एम मान लेता हूं और इस मून का रेडियस मैं स्मॉल या कैपिटल आर मान लेता हूं। तो आपको एक चीज पता होगा कि इस ऑब्जेक्ट पे मेरे पास ग्रेविटेशनल फोर्स जरूर लगा रहा होगा ये मून, है कि नहीं, और जिसके वजह से इस बॉल पे एक एक्सेलरेशन क्रिएट हो रहा होगा जिसको मैं जी एम से रिप्रेजेंट करता हूं। जी एम मतलब gravitation acceleration due to moon, right. ये हो गया gravitation acceleration on surface of the moon, moon जिसे मैं जीएम से रिप्रेजेंट कर रहा हूं। और अभी कुछ टाइम पहले आपने एक फॉर्मूला याद किया था जिसे आप कह रहे थे G is equal to G capital M divide by R square, जहां पे कैपिटल एम होता है अगर मैं अर्थ की बात करूं अर्थ का मास, और अगर मैं मून की बात करता हूं तो यहां पे जी एम अगर मून के लिए बात करूं तो कैपिटल जी तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, वो चाहे मून हो कोई भी मीडियम हो किसी पे डिपेंड नहीं करता है। बट कैपिटल एम यहां पे अब मैं मून का लूंगा तो ये हो जाएगा कैपिटल एन मून का divided by radius of मून का स्क्वायर। यहाँ पे मैं अगर वैल्यू पुट करूं तो g की वैल्यू हो जाएगी 6.67 into ten to the power minus eleven. Mass of moon जो कि आपको पता है 7 into ten to the power twenty two K G होता है, और मून का जो रेडियस है वो 1740 किलोमीटर है, यानी 1740। इस किलोमीटर को बच्चे मीटर में चेंज करना कभी मत भूलना। तो ये हो जाएगा into ten to the power three और दिस होल स्क्वायर। बच्चे आपको एक छोटा सा इंफॉर्मेशन देता हूं कि अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो आपको इसकी value 9.8 divide by 6 metre per second square हो जाएगा, यानी अर्थ के सरफेस पे जो ग्रेविटेशन है उसका 6 टाइम्स कम होता है मून के सरफेस पे ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन। इस चीज को भी थोड़ा सा दिमाग में रखे रहना। यानी अगर मुझे किसी भी प्लेनेट का मास पता है, किसी भी प्लेनेट का रेडियस पता है, तो मैं उस प्लेनेट के सरफेस पे कितना ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन है ये निकाल सकता हूं। तो आपके पास एक छोटा सा क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन को आप लोग घर पे जरूर सॉल्व करना, ठीक है, और फाइंड आउट करना कि अगर मेरे पास एक जुपिटर है, उस जुपिटर के सरफेस पे कितना ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन होगा। आप लोग नेट पे सर्च जरूर करना कि उस जुपिटर का मास और उसका रेडियस कितना होता है, और उस हिसाब से आप एक बार कैलकुलेट करके जरूर देखना कि जुपिटर का ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन क्या होगा। तो यहाँ पे हमेशा आप ध्यान रखना बच्चे, किसी भी प्लैनेट के वजह से सरफेस पे जो ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन होता है वो G M upon R square होता है। I hope कि आपको ये वीडियो काफी अच्छी लगी होगी और आप यहाँ पे एक क्लियर विजुअलाइज कर सकते होगे कि किस तरह से ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन यहाँ पे काम कर रहा है, right. So thank you very much बच्चे, ठीक है। और एक छोटा सा पार्ट कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आप ये चाहते हो कि इस तरह के जो वीडियोस हैं, जो विजुअलाइजेशन है वो आपको कॉन्स्टेंटली मिलते रहें, तो please like and share, share जरूर कर देना बच्चे अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि नॉलेज कभी भी बांटने से कम नहीं होता है, हमेशा बढ़ता रहता है। और हमारे इस चैनल जिसको हम myclassroom प्लेटफॉर्म बोल रहे हैं उसको सब्सक्राइब जरूर करना, और अगर वीडियो अच्छी लगी बच्चे तो लाइक जरूर करना। Thank you very much.